अस्सलाम वालेकुम।
अस्सलाम वालेकुम।
लो भाई, आज शाहीन क्लब में मेरे साथ हैं परवीन बाजी, सिद्धू भाई और सुल्ताना बाजी।
जी, कौन सी बाजी?
<laughs> सिद्धू भाई आप तो डर गए।
परवीन बाजी, अगर आप चुपके चुपके मेरे करीब आएँ, मुझे खबर भी ना हो और अचानक आप मेरे कान के पास एक बड़ा सा पटाखा छोड़ दें, तो आप ही बताइए कि मेरी क्या हालत होगी।
<laughs> मगर सिद्धू भाई, क्या आपके ख्याल में पटाखे और सुल्ताना बाजी में कोई फ़र्क नहीं है?
बस बहुत थोड़ा सा फ़र्क है।
वो क्या?
पटाखा फट जाता है, अलबत्ता सुल्ताना बाजी सही सलामत रहती हैं। मगर ये बताइए कि वो हैं कहाँ? अभी अभी आपने उनका नाम लिया था।
अरे साहब, उसका भी बड़ा दिलचस्प वाक़या है।
देखिए, आप मेरा जुमला चुरा रहे हैं।
<laughs> आप थाने में रपट लिखवा दीजिए, चोरी की सज़ा बहुत सख्त है इन दिनों।
हाँ तो सुनिए, हमने सोचा कि सन इक्यासी अब रुखसत हो रहा है, बस थोड़े से दिन बाकी रह गए हैं। तो हमने सोचा कि साल भर के दौरान हमने जो मज़े मज़े की बातें की थीं, अपने सुनने वालों को उनका इंतखाब सुनवा दें।
इस दौरान हमें सैकड़ों फरमाइशें मिली हैं। सुनने वालों ने लिखा है कि याददाश्त वाला प्रोग्राम दोबारा सुनवा दीजिए, कायदा लिखने वाला किस्सा दोहरा दीजिए, सिद्धू भाई के कंप्यूटर का वाक़या भी बड़ा दिलचस्प था, वो फिर से सुनवा दीजिए।
बस तो हमने आज अपना वो वाला प्रोग्राम निकाला है जिसमें सिद्धू भाई अपनी टोपी में कंप्यूटर छुपा।
बस बस बस, अगर वो सारा दिलचस्प वाकया आप ही ने सुना दिया तो पुराने टेप में मज़ा नहीं आएगा।
वाह सिद्धू भाई वाह, ये तो आपने बड़ी समझदारी की बात कही।
ये तो है। सिद्धू भाई, आप इंसान हैं या लोगों को लतीक़ा?
जी, वो कौन था?
साहब, वो एक फ़लसफ़ी था जिसका कंप्यूटर उसकी टोपी के अंदर नहीं बल्कि उसके सर के अंदर लगा हुआ था।
देखिए आबिदी भाई, आप रफ्ता रफ्ता सारा किस्सा पहले ही सुना देंगे।
नहीं साहब नहीं, मेरी तौबा।
<laughs> हाँ तो भाई आओ हम तुम्हें पिछले बरस के अपने एक प्रोग्राम का एक दिलचस्प टुकड़ा सुनाएँ।
अस्सलाम वालेकुम।
अस्सलाम वालेकुम।
लो भाई, आज शाहीन क्लब में मेरे साथ हैं सिद्धू भाई, सिद्धू भाई और सिद्धू भाई।
हाय आबिदी भाई, ये आज आपको क्या हो गया? आपने न मेरा नाम लिया न परवीन बाजी का नाम लिया।
साहब, बात यह है कि वो जो हम कभी कभी सुना करते थे कि भाई आज तुम बहुत लाइट मार रहे हो, आज फलां साहब बहुत लाइट मार रहे हैं, तो आज वो लाइट मारने का मंजर हमने अपनी आंखों से देख लिया है। आज सिद्धू भाई ऐसी लाइट मार रहे हैं कि उन पर से निगाहें नहीं हटती। आज महफिल में वही वो हैं, इसलिए मैंने भूले से तीन मरतबा उन्हीं का नाम ले दिया।
अरे हाँ सिद्धू भाई, ये आज आपने क्या हुलिया बना रखा है अपना?
सिद्धू भाई, आपकी टोपी में एक छोटा सा बल्ब लगा है जो मुसलसल जगमग जगमग कर रहा है, ये सब क्या है?
है? वाह वाह, जगमग जगमग।
आबिदी भाई, आप किस जमाने के इंसान हैं?
भाई इसी जमाने का इंसान हूँ।
फिर हैरत है। अरे भाई, ये तो कंप्यूटर का जमाना है और ताज्जुब है कि आप कंप्यूटर को नहीं पहचानते।
कंप्यूटर को नहीं पहचानता, मैं समझा नहीं सिद्धू भाई।
ये मेरी टोपी में जगमग करता हुआ बल्ब देख रहे हैं आप?
हाँ देख रहा हूँ।
ये टोपी के अंदर लगे हुए एक छोटे से कंप्यूटर की रोशनी है जो बाहर तक नजर आ रही है।
हाँ।
टोपी के अंदर लगे हुए कंप्यूटर की रोशनी, यानी आपका मतलब है कि आपकी टोपी के अंदर कोई छोटा सा कंप्यूटर छुपा हुआ है?
जी हाँ।
लेकिन क्यों भाई, आपको टोपी के अंदर कंप्यूटर लगवाने की जरूरत पेश क्यों आई?
अरे आब्दी भाई, आप भी कैसी बातें करते हैं। बात यह है कि पहले टोपी के अंदर और उसके नीचे सिर्फ खोल ही खोल था, बिल्कुल खाली।
हाँ।
अब क्योंकि कंप्यूटर ने इंसान के दिमाग की जगह ले ली है, इसलिए सिद्धू भाई ने उस खाली जगह में कंप्यूटर लगवा लिया।
क्यों भाई सिद्धू भाई?
अरे साहब, ये तो यूं ही कहती हैं, कंप्यूटर ने इंसान के दिमाग की जगह नहीं ली है।
अच्छा।
इंसान का दिमाग तो अब भी हमेशा की तरह सोचता है और याद रखता है, अलबत्ता उसके दिमाग का कुछ बोझ कंप्यूटर ने संभाल लिया है और इस तरह कंप्यूटर इंसान की मदद करता है।
हम्म।
मगर ये टोपी के अंदर छोटा सा कंप्यूटर छुपाने की तुक क्या है?
परवीन बाजी, खुदा का शुक्र है आप बोली। बात यह है परवीन बाजी कि इस साल क्रिसमस के मौके पर तरह तरह के खिलौने बनाए गए हैं, जिनके अंदर छोटे छोटे से कंप्यूटर लगा दिए गए हैं। बस खिलौने की दुनिया में एक इनकलाब आ गया है। एक दुकान से मुझे ये छोटा सा कंप्यूटर मिल गया, जिसे आप अपनी मेज़ पर, अपने डेस्क पर या अपने थैले में या ब्रीफ केस में रख सकते हैं। मैंने सोचा क्यों ना इसे अपनी टोपी के अंदर रख लूं।
हाँ, वाकई वाकई इसकी सबसे ज्यादा जरूरत भी वही थी।
मैं सिद्धू भाई, ये आपको कंप्यूटर की लत लगी कहाँ से? आ, मेरा मतलब है कंप्यूटर पर आप इतना ईमान कब से ले आए?
अरे साहब, इसका भी बड़ा दिलचस्प वाकया है।
हाँ सुनाए।
सुनाइए। सुल्ताना बाजी, आप तो दुश्मन वाकया हैं, आपको मेरे किस्से सुनने का कब से शौक हुआ?
सिद्धू भाई, आप तो सुल्ताना बाजी के पीछे पड़ गए हाथ धोकर।
हाथ धोकर नहीं, पंजे झाड़ कर।
सिर्फ तीन या चार मरतबा सुल्ताना बाजी ने आपके अब्बा हुजूर के सब्जी मंडी जाने के किस्से को दरमियान से काटा था। बस आपने इन बेचारी का नाम ही दुश्मन वाक़या रख दिया।
नहीं वाकई सिद्धू भाई, आप हमें अपना वो किस्सा ज़रूर सुनाइए जिसके नतीजे में आप कंप्यूटर को इस तरह मानने लगे।
अरे साहब, हुआ ये कि मैं एक मर्तबा हवाई अड्डे गया।
हम्म।
मेरा हवाई जहाज़ कुछ लेट था, इसलिए मैं वक्त गुजारने के लिए इधर उधर घूम रहा था। इतने में मेरी नज़र वज़न करने वाली एक मशीन पर पड़ी। आपने वो मशीन तो देखी होंगी जिन पर खड़े होकर सिक्का डालो तो मशीन के अंदर से एक टिकट जैसा एक कार्ड निकलता है जिस पर आपका वज़न लिखा होता है।
नहीं सिद्धू भाई, मैंने तो कभी ऐसी कोई मशीन नहीं देखी।
अरे बीबी अच्छा ही हुआ। आप इस पर खड़ी हो जाएँ तो वो गरीब वज़न बताने से पहले ही इस दारे फानी से कूच कर जाती।
<laughs> तो क्या आपका ख्याल है कि वो मशीन मेरा वज़न बताने से इनकार कर देती?
जी हाँ पहले तो वो उसकी सुई घनचक्कर बन जाती और फिर उसमें से कार्ड निकलता जिस पर लिखा होता कि माफ़ फरमाइए, हम चालीस मन से ज़्यादा वज़न नहीं बता सकते।
अच्छा खैर आगे चलिए। आपने हवाई अड्डे पर वज़न बताने वाली जो मशीन देखी उसमें क्या खास बात थी?
अरे साहब, उसमें ख़ास बात यह थी कि उसके अंदर एक कंप्यूटर लगा हुआ था, जो आपके वज़न के अलावा आपकी किस्मत का हाल भी बताता है।
हम्म।
अच्छा, वो कैसे?
यानी मशीन के अंदर से जो कार्ड निकलता है, उस पर न सिर्फ़ आपका वज़न लिखा होता है, बल्कि आपकी किस्मत का हाल भी लिखा होता है।
तो फिर क्या आपने मशीन में सिक्का डाला?
हाँ मैंने उसके प्लेटफार्म पर खड़े होकर मशीन में एक सिक्का डाला। पहले तो उसमें रंग बिरंगे बल्ब जले बुझे, फिर टाइपराइटर चलने की आवाज़ें आईं, फिर कुछ खटपट हुई। उसके बाद मशीन के मुँह से एक कार्ड निकला जिस पर लिखा था, आपका वज़न पंद्रह स्टोन पाँच पाउंड। आज आप अचानक अपने बचपन के एक दोस्त से मिलेंगे।
अच्छा फिर क्या हुआ?
अरे साहब, मैंने उस कार्ड को पढ़ा, मुस्कुराया और मशीन से नीचे उतरकर पलट कर जो देखा तो क्या देखता हूँ कि डॉक्टर साहब का बेटा और मेरे साथ का खेला हुआ लड़का वहीद मेरे सामने खड़ा हुआ।
अरे!
अरे! हाँ।
हम दोनों खूब गले मिले, खूब घुल मिलकर बचपन की बातें की और दोबारा मिलने का वादा करके रुखसत हुए।
हाँ।
तो उसके बाद आप जाकर अपने हवाई जहाज़ में बैठे होंगे।
नहीं साहब, मैंने सोचा ये तो कमाल का कंप्यूटर है, जो किस्मत का हाल इतना सही सही बताता है कि बड़े से बड़ा नजूमी भी नहीं बता सकता।
हाँ, वाक़ई।
ये सोचकर मैंने तय किया कि एक मर्तबा फिर अपना वज़न करूँ।
हुँ।
दोबारा मशीन पर खड़ा हुआ और सिक्का डाला।
हुँ।
अब उसमें से नया कार्ड निकला।
हुँ।
उस पर लिखा था, आपका वज़न पंद्रह स्टोन पाँच पाउंड। आज हवाई अड्डे की पुलिस आपकी मदद तलब करेगी। ये पढ़कर मैं मुस्कुराया और अभी मशीन से उतरा ही था कि देखता हूँ कि कुछ पुलिस वाले मेरी तरफ़ दौड़े चले आ रहे हैं।
अच्छा?
आहा।
करीब आकर कहने लगे कि अभी अभी एक बड़ा खतरनाक जेब कतरा तुम्हारे करीब से गुजरा है। तुमने उसे भागते हुए ज़रूर देखा होगा। बताओ इसकी सूरत शक्ल कैसी है? इसका लिबास कैसा है?
तो क्या वाक़ई वो जेब कतरा आपके करीब से गुज़रा था?
हाँ एक आदमी दौड़ता हुआ गुजरा तो था, बल्कि मुझसे टकराया भी था, मगर वो तो बहुत ही शरीफ आदमी नज़र आता था, क्योंकि मुझसे टकराने के बाद वो रुका, झुककर बहुत अदब से मुझसे माफ़ी मांगी।
ओफो।
मैंने कहा, किबला, आप भी क्या बात करते हैं? जल्दी में ऐसा हो ही जाता है, इसमें माफ़ी मांगने की क्या ज़रूरत है?
लेकिन सिद्धू भाई कंप्यूटर की दूसरी पेशन गोई कि पुलिस आपकी मदद तलब करेगी बिल्कुल सही निकली।
हाँ साहब, मैं खुद हैरान रह गया और सोचने लगा, क्यों ना और एक बार किस्मत आजमाऊं। ये सोचकर मैंने तीसरी बार मशीन में सिक्का डाला। उसमें से कार्ड निकला जिस पर लिखा था, आपका वज़न पंद्रह स्टोन, पाँच पाउंड, एक जेब कतरा अभी ज़रा देर पहले आपकी जेब पर हाथ साफ़ कर चुका है और और आपको मालूम भी नहीं है।
<laughs>
ये पढ़ते ही मैंने अपनी जेब पर हाथ रखा तो वो बिल्कुल खाली थी।
ओए हाय हाय।
वो कमबख्त मुझसे टकराने वाला आदमी जेब कतरा था और टक्कर के बहाने उसने मेरी जेब काटी थी।
ओफो।
मगर साहब हैरत है उस कंप्यूटर पर जो हर बात बिल्कुल सही बता रहा था।
हाँ, मैं खुद हैरान था। इत्तेफाक से मेरी जेब में कुछ सिक्के महफूज थे। मैं एक बार फिर उस मशीन पर खड़ा हुआ, उसमें सिक्का डाला, उसमें से एक और कार्ड निकला। उस कार्ड पर लिखा था, आपका वज़न पंद्रह स्टोन पाँच पाउंड। आप इंसान हैं या घनचक्कर? आप अपना वज़न करते ही रहेंगे और आपका हवाई जहाज़ कभी का जा चुका है।
उसके पीछे चोर था अंदर।
कहो भाई तुम्हें कैसी लगी सिद्धू भाई की ये दास्तान?
<laughs> और आओ अब तुम्हें कुछ ईजादों के बारे में बताएँ। आज जो हम बड़ी आसानी से तार के ज़रिए दुनिया में हर जगह पैगाम भेज देते हैं, क्या तुम्हें मालूम है कि ये तार या टेलीग्राफ किसने और कैसे ईजाद किया? आब्दी भाई तुम्हें बता रहे हैं।
भाई इसका किस्सा ये है कि पिछली सदी में एक साहब थे सैमुअल मोर्स, मुसव्विर थे, लोगों के सामने बिठाकर वो उनकी तस्वीरें बनाया करते थे। 1832 की बात है कि मोर्स को यूरोप से अमेरिका जाना पड़ा। उस वक्त समंदरी जहाज़ से ये सफ़र एक महीने में पूरा होता था। जहाज़ में बैठे बैठे एक रोज़ मोर्स के दिमाग में एक बात आई। उसने सोचा कि अगर एक शहर से दूसरे शहर और एक जगह से दूसरी जगह तार बिछा दिए जाएँ तो उनमें बरकी रो दौड़ाकर पैगामात एक जगह से दूसरी जगह भेजे जा सकते हैं। ये बात मोर्स के दिल और दिमाग पर इस बुरी तरह छा गई कि उसने अपनी मुसव्वरी छोड़ छाड़ ये टेलीग्राफ बनाने की कोशिशें शुरू कर दी, क्योंकि वो ना तो इंजीनियर था ना वो साइंसदान था, इसलिए उसे बहुत मुश्किलें पेश आईं। उसने बिजली का एक सर्किट बनाया जिसके दोनों तार जोड़ दिए जाते तो दूसरी तरफ एक पेंसिल की नोक पर लगा हुआ लोहे का टुकड़ा हरकत करता था और पेंसिल एक कागज़ पर छोटा सा निशान बना देती थी। इस दौरान रोज़ी कमाने और पेट भरने के लिए मोर्स ने एक स्कूल में मुसव्वरी की तालीम देना शुरू कर दी। उन्हीं दिनों उसके एक शागिर्द और शागिर्द के बाप ने मोर्स के इस टेलीग्राफ को देखा तो उन्हें भी पैगाम रसानी का एक ख्याल बहुत पसंद आया। अब तीनों ने मिलकर बड़ी मेहनत से एक टेलीग्राफ का मॉडल बनाया ताकि उसकी नुमाइश की जाए, मगर उसमें बहुत पेचीदगियां थीं। उसके बावजूद ये तीनों एक सीधी सादी मशीन बनाने की कोशिश करते रहे जिसमें छोटे छोटे नुक्तों और लकीरों के ज़रिए पैगाम भेजे जाते थे। उन्होंने ए बी सी डी वगैरह के लिए अलग अलग निशान मुकर्रर किए और शायद तुम जानते हो कि इन्हीं सैमुअल मोर्स की वजह से वो निशान मोर्स कोड कहलाते हैं।
उसके बाद मोर्स ने चाहा कि अमरीकी हुकूमत उसकी इस ईजाद को कबूल कर ले और तार के ज़रिए पैगाम भेजने का निज़ाम कायम हो जाए। मगर शुरू शुरू में किसी ने उसकी बात पर ध्यान न दिया, लेकिन खुदा खुदा करके लोग तैयार हुए और अमेरिका में तार बिछाए गए। फिर एक रोज़ ये हुआ कि बाल्टीमोर से एक बहुत ही ज़रूरी खबर तार के ज़रिए वाशिंगटन भेजी गई, जो चंद लम्हों में वहाँ पहुँच गई और सारी दुनिया हैरान रह गई। तो इस तरह सैमुअल मोर्स ने अपनी बात साबित कर दिखाई। वही टेलीग्राफ है जो आज हम तुम सब इस्तेमाल करते हैं। अच्छा भाई, इसके बाद एक छोटी सी कहानी। ये कहानी हमने तुम्हारे लिए उर्दू की पहली किताब से चुनी है। उर्दू की पहली किताब तकरीबन 110 साल पहले छपी थी और हिंदुस्तान के मदरसों में पढ़ाई जाती थी। हमारे बुज़ुर्गों ने अपने बचपन में ये कहानी ज़रूर पढ़ी होगी। आओ आज हम भी पढ़ें।
एक बादशाह ने खिदमतगार को पुकारा। जब किसी की आवाज़ न आई तो खुद बाहर आया। खिदमतगारों में एक लड़का भी नौकर था। देखा कि वही अकेला है और बेखबर पड़ा सोता है। उसकी जेब में से एक कागज़ निकला हुआ मालूम हुआ। बादशाह ने कहा कि देखूँ, इस कागज़ में क्या लिखा है। पढ़ा तो मालूम हुआ कि उसकी माँ का ख़त है। मजमून ये कि बरखुरदार, जो रुपए अपनी तनख्वाह में से तुमने आप सख्ती उठाकर मुझे भेजे थे, ऐसे वक्त पर पहुँचे कि बहुत से काम निकले। खुदा तुमको इस नेकी का इवज़ दे। बादशाह ने कई अशरफियाँ उसी में लपेटी और फिर चुपके से कागज़ जेब में डाल दिया और ऐसा चीख कर पुकारा कि लड़का चौंक कर उठ बैठा। बादशाह ने कहा कि ऐसे भी गाफिल सोया करते हैं? लड़का कुछ जवाब न दे सका। जेब में हाथ डाला तो ख़त में अशरफियाँ लिपटी हुई मालूम हुई। बहुत हैरान हुआ और मारे डर के बादशाह के पाँव पर गिरकर रोने लगा। बादशाह ने सबब रोने का पूछा। उसने अशरफियाँ दिखाकर अर्ज़ की कि क़िबला आलम, मैं नहीं जानता कि कहाँ से आई। किसी दुश्मन ने मेरे फंसाने के लिए शायद ये काम किया है। बादशाह ने तसल्ली दी और कहा कि ए सादतमंद, तूने अपनी माँ की खिदमत की थी, उसके एवज़ में ये अशरफियाँ तुझे खुदा ने दी। ये भी उसे भेज दे और खातिर जमा रख, फिर भी उसकी खबरगिरी करते रहेंगे। इस हाल की भी खबर तू उसे लिख भेज।
ये थी मोहम्मद हुसैन आज़ाद की लिखी हुई उर्दू की पहली किताब से एक कहानी। और आखिर में अपने वादे के मुताबिक हम तुम्हें शाहीन क्लब के मुकाबला नंबर दस की तफसील बता रहे हैं। इस मुकाबले में हिस्सा लेने की आखिरी तारीख अब बहुत करीब है, इसलिए गौर से सुनो। आखिर में हम अपने पते भी लिखवाएँगे।
इस मुकाबले में तुम्हें डाक के एक टिकट का डिज़ाइन तैयार करना है। सन इक्यासी क्योंकि तितलियों का साल भी था, इसलिए तुम एक ऐसा डिज़ाइन बनाओ जिसमें एक या एक से ज़्यादा तितलियाँ हों। उनमें तुम हर किस्म के रंग भर सकते हो। डाक की टिकट की तरह उस पर अपने मुल्क का नाम और कोई फ़र्ज़ी कीमत भी लिख सकते हो। तुम्हारे इस डिज़ाइन का साइज़ पोस्ट कार्ड से ज़्यादा बड़ा ना होना चाहिए।
उसकी पुश्त पर तुम अपना नाम और पूरा पता ज़रूर लिखना, ताकि अगर तुम्हारा डिज़ाइन कामयाब करार पाए तो तुम्हें इनाम भेजने में कोई मुश्किल ना हो। और अब सुनो कि मुकाबला नंबर दस का इनाम क्या है।
बरतानिया में डाकखाने ने क्रिसमस के मौके पर पाँच नए टिकट जारी किए हैं, जिनके डिज़ाइन बरतानवी बच्चों ने बनाए हैं। हमने इन टिकटों के दस फर्स्ट डे कवर तैयार कर लिए हैं, यानी दस खूबसूरत लिफाफे हैं और हर एक पर न सिर्फ ये पाँचों खूबसूरत टिकट चिपके हुए हैं, बल्कि उन पर पहले दिन की मोहर भी लगी हुई है। तुम लोगों के भेजे हुए दस सबसे अच्छे डिज़ाइनों पर हम ये एक एक फर्स्ट डे कवर इनाम के तौर पर तुम्हें भेजेंगे। मुकाबले में शामिल होने के लिए तुम अपने बनाए हुए डिज़ाइन ज़्यादा से ज़्यादा मंगल पंद्रह दिसंबर तक डाक में डाल दो। मंगल पंद्रह दिसंबर आखिरी तारीख है। पंद्रह दिसंबर के बाद रवाना किए जाने वाले डिज़ाइन मुकाबले में शामिल नहीं होंगे। और अब हम तुम्हें अपने डाक के पते बता रहे हैं, जो अगर तुम्हारे पास मौजूद ना हो तो अब लिख लो। अगर तुम बांग्लादेश में रहते हो तो वहाँ हमारा पता है शाहीन क्लब, बीबीसी उर्दू सर्विस, post box number नब्बे, ढाका। और अगर तुम भारत में हो तो अपने ख़त वगैरह हमें इस पते पे भेज सकते हो, शाहीन क्लब, BBCUrdu सर्विस, post box number तीन हज़ार पैंतीस, पोस्ट बॉक्स नंबर तीन सिफर तीन पाँच, नई दिल्ली। और अगर तुम Pakistan में रहते हो तो वहाँ हमारा डाक का पता यह है, शाहीन क्लब, BBCUrdu सर्विस, post box number पाँच हज़ार चार सौ तिरसठ, कराची। फिर से पढ़ देता हूँ, शाहीन क्लब, BBCUrdu सर्विस, post box number पाँच चार छः तीन, कराची। और अगर तुम सीधा लंदन के पते पे हमें ख़त लिखना चाहो तो हमारा पता है BBCUrdu सर्विस, Bush House, London W C two. और अब बाकी बातें इंशाअल्लाह अगले हफ्ते इसी वक्त होंगी। खुदा हाफिज़।
खुदा हाफिज़।
पानी से बादल बनता है, बादल में बरसाता है और बरस के खेतों पर ये फसलें खूब उगाता है। फूल पे जो शबनम है बच्चों, पानी का एक कतरा है। धूप में अगर ये कतरा देखो, एक मोती सा लगता है। कतरा कतरा जमा करे तो इससे दरिया बनता है। तुम दरिया को गौर से देखो, एक तरफ वो चलता है।
पानी को ठंडक पहुंचाएँ, बर्फ़ में ये ढल जाता है। गरम करें जब बर्फ़ को बच्चों, इससे पानी बनता है। आग पे गर हम पानी डालें, एक धुआँ सा उठता है। पानी को जब आग पे रखें, भाप में फिर ये ढलता है। कतरा कतरा जमा करें तो इससे दरिया बनता है। तुम दरिया को गौर से देखो, एक तरफ़ को चलता है। पानी से बादल बनता है, बादल में बरसाता है। और बरस के खेतों पर ये फ़सलें खूब उगाता है। फूल पे जो शबनम है बच्चों, पानी का एक कतरा है। धूप में घर ये कतरा देखो, एक मोती सा लगता है। कतरा कतरा जमा करें तो इससे दरिया बनता है। तुम दरिया को गौर से देखो, एक तरफ़ को चलता है।